भारत माता की जय। भारत माता की जय। India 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 India.
Cricket विश्व कप का आज फाइनल मुकाबला है और भारत का मुकाबला ऑस्ट्रेलिया से है और काफ़ी रोमांचक ये मैच होगा और इस मैच को लेकर के जो खिलाड़ी हैं और जो Cricket प्रेमी हैं उनमें काफ़ी उत्साह है। हम बात करेंगे किस तरह से पूरे इस आज के आप जो विश्व कप का जो मैच उसे देख रहे हैं और जो अब तक का भारत का प्रदर्शन है वह काफ़ी बेस्ट रहा है, किस तरह से आपको उम्मीद है?
अभी तक सारे ही खिलाड़ियों ने अपना अच्छा किया है। फ्रॉम द स्टार्ट देखेंगे तो रोहित शर्मा, शुभमन गिल ने बहुत अच्छा स्टार्ट दिया है और ऊपर का सा-, गिर, विकेट गिरने के बाद भी नीचे जैसे देखते हैं के एल राहुल, श्रेयस अय्यर, ये लोग ने बहुत अच्छी पारी संभाली है। विराट कोहली अभी तक के टॉप रन स्कोरर है और बॉलर में भी देखेंगे तो मोहम्मद शमी ने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया है, तो जीतेगी भाई इंडिया।
आ, किन किस खिलाड़ी से सबसे ज़्यादा उम्मीद है और आ, जिस तरह से ऑस्ट्रेलिया भी काफ़ी मजबूत है, आ, कैसे देखते हैं पूरे इस रोमांचक मैच को?
ऑस्ट्रेलिया की टीम काफ़ी अच्छा खेल के आई है फाइनल तक और अपने इधर से देखेंगे तो विराट कोहली ने अभी तक सबसे ज़्यादा रन बनाए हैं। सारी पारियों ने उन्हें संभाला है अच्छे से, तो विराट कोहली के ऊपर ज़्यादा नजरें हैं।
अभी 2003 की बात आ रही है कि इस बार भारतीय टीम को जीत मिलेगी और कह रहे हैं कि 2003 का भारतीय टीम जो है बदला लेगी।
2003 में इंडिया हारी थी ऑस्ट्रेलिया से ही फाइनल, उस टाइम भी ऐसा था कि जीत सकती है बट लास्ट में आके हार गई थी। तो इस साल ऐसा होगा कि अपना बदला लेने उतरेगी इंडिया।
हमारे साथ कुछ और खिलाड़ी हैं, किस तरह से पूरे प्रदर्शन को भारतीय टीम का आप देख रहे हो और कौन खिलाड़ी जो है आपके पसंदीदा खिलाड़ी हैं, किस तरह की उम्मीद है?
विराट कोहली।
क्या चाहते हो आप जो भारतीय टीम है वो World Cup एक बार फिर लेके आए, क्योंकि ये World Cup चौथी बार हो?
भारत को ये मैच जीतना चाहिए फाइनल का। विराट कोहली और रोहित शर्मा का आखिरी मैच है।
कितना उत्साह है आप लोगों को इस मैच को लेकर के?
बहुत ज़्यादा उत्साह है।
हमारे साथ और खिलाड़ी हैं। लगातार आप इस छोटी उम्र में Cricket से आप जुड़े हुए हैं, बड़े खिलाड़ियों को आप लोग देखते हो और एक बड़ा रोमांचक मैच आज विश्व कप का होने वाला है, किस तरह से पूरे इस मैच को देख रहे हो और क्या उम्मीद है खिलाड़ियों से?
विराट कोहली आज अपना इक्यावनवां शतक करेंगे और भारत ही फाइनल जीत रही है।
हमारे साथ और खिलाड़ी हैं। janjgir का ये मैदान है, आप लोग इस छोटे मैदान पे आप लोग खेलते हैं और बड़े खिलाड़ियों को आप लोग स्क्रीन पे देखते हैं, तो ये एक विश्व कप का ये रोमांचक मुकाबला है, क्या उम्मीद है, किस तरह से जो है वो आप लोग भारतीय टीम की जीत के लिए आप जो है आप लोग प्रयास कर रहे हैं, उम्मीद कर रहे हैं और जो एक मतलब लोग जो हैं चाह रहे हैं कि पूरे देश चा, चाह रहा है कि भारतीय टीम जीते, किस तरह से आपकी उम्मीद?
मैं चाहता हूं कि भारत आज World Cup जीते और जैसे सचिन को उन्होंने किया था वैसे ही विराट कोहली और रोहित शर्मा को भी वैसे ही सम्मान देकर जीते भारत आज का वर्ल्ड कप मैच।
लगातार भारतीय टीम अलग अलग तरह से बेहतर प्रदर्शन कर रही है। बल्लेबाजों की बात करें, गेंदबाजों की बात करें, लगभग सभी ने टीम वर्क दिया है। फिर भी आपको किस खिलाड़ी से, किस बल्लेबाज से ज़्यादा उम्मीद है?
मुझे कोई ऐसा एक बल्लेबाज या गेंदबाज नहीं, मुझे पूरी टीम से वो है कि पूरी जब टीम अच्छी खेलेगी तभी इंडिया जीत पाएगा।
हमारे साथ नन्हे खिलाड़ी हैं, उनसे बात करेंगे। विश्व कप का ये बड़ा मुकाबला है, किस तरह से देख रहे हो पूरे इस मैच को, किस तरह से अभी उम्मीद है?
विराट कोहली मोहम्मद शमी है ना? हाँ।
हमारे साथ कोच हैं, उनसे बात करेंगे। जिस तरह से इन खिलाड़ियों को आप प्रोत्साहित करते हैं और लगातार ये जो यहाँ पर आप लोग खिलाड़ियों को प्रोत्साहित करके उनको आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ये जो विश्व कप का जो मैच है उसे किस तरह से देख रहे हैं और कितना बड़ा इसे आप भारतीय टीम के लिए एक बड़ी उम्मीद के रूप में देख रहे
सर ये इस बार उम्मीद तो बहुत ज़्यादा है क्योंकि दोनों ही प्रारूप में देखें, बैट्समैन को देखें या बॉलर को देखें, दोनों बहुत अच्छी प्रदर्शन कर रहे हैं इस टूर्नामेंट में और फाइनल इस बार हम लोग ही जीतेंगे।
हैं? लगातार आप भी यहाँ janjgir के एक मैदान में खेल रहे हैं, तो भारतीय टीम के दृष्टिकोण से देखें और विश्व कप का एक बड़ा मुकाबला है, खास करके ऑस्ट्रेलिया की टीम से, किस तरह से आपको उम्मीद
अगर भारत पहली बैटिंग करती है तो लगता है मेरे को 300 प्लस स्कोर करना चाहिए और गेंदबाज तो अभी पूरा फार्म ही में चल रहे हैं। शमी ज़्यादातर मेरे को लग रहा है कि आज भी पाँच विकेट प्लस कर सकते हैं आज।
है? जो खिलाड़ी हैं वो बल्लेबाज भी बहुत प्रदर्शन बेहतर तरीके से कर रहे हैं, बल्ले जो गेंदबाज हैं वो भी कर रहे हैं, फिर भी आपके पसंदीदा कौन ऐसे खिलाड़ी हैं जिससे ज़्यादा उम्मीद है जो ज़्यादा बेहतर करें?
मेरे को मोहम्मद शमी लगता है क्योंकि वही पिछले बार भी सेमीफाइनल में देखा उसको न्यूजीलैंड के अगर मैच पूरा फंसा हुआ था, उन्होंने आकर ही वो दो विकेट में केन विलियमसन और टॉम लेथम का मेन विकेट लिया, वहीं पर से यानी भारत आगे ही पूरा सन्नाटा छा हुआ था सेमीफाइनल में। उन्होंने ही वहाँ पर यानी ब्रेक थ्रू दिला के भारत को जीत दिलाई। मेरे को लगता है मोहम्मद शमी ही अच्छा है।
हमारे साथ कुछ और लोग हैं जो भारतीय टीम को लगातार उनके उत्साह बढ़ाने में वो लगे हुए हैं और कहीं ना कहीं वो काफ़ी ज़्यादा एक तरह से आशान्वित हैं कि भारतीय टीम कुछ अच्छा करेगी। जिस तरह से भारतीय टीम ने अभी तक बहुत बेहतर प्रदर्शन किया है और काफ़ी बड़ी उम्मीद है देशवासियों को, आप किस तरह से आपको उम्मीद है और किस तरह से जो खिलाड़ी हैं उनका प्रदर्शन आप देखना चाहते हैं?
जिस तरीके से टीम इंडिया खेल रही है, लगातार 10 मैच जीत चुकी है और डे वन से जब पहला मैच उन्होंने खेला था तब से ऐसा लग रहा था कि एक तरफा हर मैच जा रहा और ऐसा हुआ भी। तो अभी फाइनल में तो 100 परसेंट क्या थाउजेंड परसेंट ये उम्मीद है कि इंडिया इस बार भी कप लेके आएगी।
आप आप किस तरह से देख रहे हैं पूरे इस रोमांचक मैच को, क्योंकि सामने में ऑस्ट्रेलिया है और 2003 में भारतीय टीम उस दौर में किसी कारणवश पिछड़ गई थी, इस बार लेकिन भारतीय टीम ने काफ़ी मजबूती से अपना प्रदर्शन किया, किस तरह की उम्मीद है?
सबसे अच्छा इस बार ये रहा है कि पूरी टीम यूनाइट है, एक साथ मिलकर खेल रहे हैं, बैट्समैन अपना काम कर रहे हैं और बॉलर अपना काम कर रहे हैं। इसके आधार पर देखा जाए तो कंफर्म है कि इंडिया कप लेके आएगी।
आप क्या सोचते हैं जिस तरह से ये पूरा जो मैच हो रहा है वो कहीं ना कहीं पूरा शुरू से भारतीय टीम का पलड़ा भारी है, लेकिन फाइनल मुकाबले को लेकर के आपको क्या उम्मीद?
आ, मेरे हिसाब से तो इंडिया जीत रही है और इंडिया हर फील्ड में, चाहे वो फील्डिंग हो, बॉलिंग हो या बैटिंग हो, मुझे लगता है 19 नहीं, वो 20 नहीं, 22 है आगे ऑस्ट्रेलिया से, है ना। और कहीं ना कहीं बौना लग रहा है ऑस्ट्रेलिया उनके सामने, क्योंकि जिस हिसाब से उन्होंने 10 मैचों में प्रदर्शन किया, तो मुझे लगता है कि ऑस्ट्रेलिया कहीं नहीं लग रही इंडिया के सामने।
हम लोग अंतिम प्रतिक्रिया लेते हैं। जिस तरह से लंबे समय से आप Cricket से जुड़ करके आप खेल रहे हो, बहुत सारे खिलाड़ियों को आपने अपनी कम उम्र में देखा है। अभी जो विश्व कप का मैच है, उस विश्व कप के मैच में अपन देखें कि जो खिलाड़ी है उनके प्रदर्शन जो है वो बेस्ट हैं, लेकिन आज देशवासी चाह रहे हैं कि विश्व कप एक बार फिर भारत के हाथ में आए। फाइनल रूप से किस तरह से लोग जो है प्रतिक्रिया दे रहे हैं, किस तरह से लोगों की बात हुई है?
अभी तक तो जैसे 2011 में खेली थी, धोनी ने छक्का मार के जीता है, तो इस बार भी यही सोच रहे हैं कि इस बार का आखिरी विनिंग शॉट या आखिरी विकेट कौन लेना चाहता है इंडिया का, कौन लेगा।
ये थे हमारे साथ वो तमाम Cricket प्रेमी और जो खिलाड़ी हैं जिनकी उम्मीद है कि भारतीय टीम एक बार फिर विश्व कप जो है वो लेकर के आए और कहीं ना कहीं वो काफ़ी ज़्यादा उत्साहित हैं इस विश्व कप के मैच को लेकर के। राजकुमार साहू, IBC24, Janjgir.